Hello friends and welcome to English Expo with Vishal. और जो हमने इंग्लिश फ्रॉम बेसिक से सीरीज़ शुरू की उसका ये फोर्थ वीडियो है, और अगर आपने इसके पहले की वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर देखें। साथ ही में टेलीग्राम से जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पर क्लिक करें। और अभी तक इस सीरीज़ में हमने कवर किया कि इंग्लिश की शुरुआत कहाँ से हुई और sentence, sound, letter, word, phrase, clause, sentence के पार्ट्स, ये सब सारे हमने डिटेल में देखा है। अब डिटेल में कहने का मतलब क्या है, इनको हमने एक, अ, कर्सरी साइड से देखा था, लेकिन अब हम क्या कर रहे हैं, सारे उसी में से पार्ट्स उठा के डिटेल में देख रहे हैं। तो इसके पहले वाली जो हमारी वीडियो थी वो रिलेटेड थी फ्रेज क्या है, उसके पार्ट, अ, उसके टाइप्स क्या हैं और कहाँ पर उसको हम यूज़ करते हैं। ये जो हमारी वीडियो है ये रिलेटेड है Clause क्या है और Clause के टाइप्स क्या हैं और ये हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो सबसे बड़ी, हमारे पास सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि Clause हमको पढ़ना क्यों चाहिए। तो Clause हमको इसलिए पढ़ना चाहिए कि अगर आप कोई भी एग्ज़ाम देने वाले हैं तो उसमें आपको क्या मिलता है, कॉम्प्रिहेंशन मिलता है, या न्यूज़पेपर रीडिंग करते हैं, नॉवल रीडिंग करते हैं, तो बेसिक जानकारी, मतलब कहीं भी आप, आप पढ़ेंगे तो आप कहीं कोई चीज़ पढ़ना शुरू करेंगे तो ये सारी चीज़ें हमको मिलने वाली हैं। तो बड़े-बड़े सेंटेंसेस मिलते हैं। इवन कई बार हमको सेंटेंसेस क्या मिलते हैं, पूरा पूरा पैराग्राफ खत्म हो जाता है और एक ही सेंटेंस रहता है। तो उस केस में जो ये क्वेश्चन उठता है कि इतने बड़े सेंटेंसेस बनते कैसे हैं, तो इतने बड़े सेंटेंसेस फ्रेज, Clause, इन सबको मिलाकर बनते हैं। तो अभी तक हमने फ्रेज देखा है, अब बारी है किसकी, Clause की। तो चलिए शुरू करते हैं विदाउट एनी फर्दर डिले और देखते हैं क्या है Clause और इसके टाइप्स क्या हैं। और साथ में हम देखेंगे आइडेंटिफिकेशन, यानी कि इसकी हम प्रैक्टिस भी करेंगे कि कैसे हम पहचान पाएंगे कि कहाँ कौन सा Clause है। तो Clause को हिंदी में क्या बोलते हैं, उपवाक्य बोलते हैं। अच्छा, मैं एक थोड़ा सा डिफरेंस क्लियर कर दूं कि फ्रेज और Clause में डिफरेंस क्या है। हालांकि मैंने पहले क्लियर करके रखा हुआ है, जो फ्रेज का खुद का सब्जेक्ट और वर्ब नहीं होता है और ये सेंटेंस का पार्ट्स होता है, लेकिन जो Clause होता है ये भी सेंटेंस का पार्ट्स ही है। लेकिन क्या करते हैं, जो Clause होता है इसका खुद का सब्जेक्ट और वर्ब होता है। ठीक है, अब आगे हम डिटेल में देखने वाले हैं। चलिए देखो, पहला क्वेश्चन है कि what is clause, है क्या Clause। तो देखो सिंपल वर्ड्स में क्या लिखा गया है, a clause is a group of words that contains at least a subject, क्या लिखा हुआ है, a subject and a finite verb. क्या होता है कि जो Clause है ना, एक शब्दों का समूह है और जो क्या करते हैं अपने में समाहित रखता है, कम से कम एक सब्जेक्ट होगा और एक फाइनाइट वर्ब होगी।
क्लियर? तो Clause होने के लिए हमारे पास अभी दो चीज़ें एसेंशियल हैं, वो क्या है, एक सब्जेक्ट का होना और दूसरा क्या होना कि एक फाइनाइट वर्ब का होना। तो चलिए हम इसके एग्जाम्पल्स को देखते हैं। देखो और साथ ही में क्या लिखा है, a clause gives complete sense, है ना, but not always, very important, इसको आप ध्यान में रखें। क्या, क्या कहा जा रहा है कि जो Clause होता है ना, एक कंप्लीट सेंस देता तो है लेकिन हमेशा नहीं। मतलब क्या है कि कभी-कभी देगा और कभी-कभी नहीं देगा। इसकी वजह क्या हम अभी हमको पता चलेगा। तो एग्जाम्पल्स पहले देखते हैं। देखो एग्जाम्पल्स क्या लिखा है कि I am teaching you, you and you are studying. तो क्या लिखा है कि I am teaching you and you are studying, है ना। तो इसमें दो Clauses हैं। कैसे पता चलेगा कि आप यहाँ पर देखेंगे तो मैं थोड़ा सा कलर चेंज करता हूँ। कलर क्या चेंज करता हूँ, आपको ये जो एंड दिख रहा है ना, एंड, ये एंड को मैं क्या करता हूँ यहाँ से, तो जो एंड दिख रहा है ये एंड ही क्या है, दो Clauses को अलग अलग कर रहा है। इन्हीं को अलग करने का काम कौन कर रहा है, एंड कर रहा है। तो एंड हमारा है कंजंक्शन, और कंजंक्शन ये जो Clause वगैरह को कनेक्ट करने में बड़ा ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो जो I am teaching you, एक ये हमारा क्या है Clause है, और दूसरी हमारी पहली Clause हम इसको अंडरलाइन करते हैं ये वाली, है ना। और दूसरी Clause हमारी क्या है कि you are studying. तो ये जो you are studying दूसरे कलर से हमने किया है, ये हमारी दूसरी Clause है। तो मतलब क्या है कि एक सेंटेंस में कई सारी Clauses हो सकती हैं, है ना। लेकिन तो ये हमको पूरा मिला के क्या बना, पूरा सेंटेंस हो गया। आगे देखते हैं, अगला एग्जाम्पल देखेंगे तो और क्लियर हो जाएगा। देखो if it rains, अच्छा एक चीज़ और, ऊपर वाले जो Clauses दोनों हैं ये दोनों के दोनों क्या कर रही हैं, कंप्लीट सेंस दे रही है। कैसे पता चलेगा, आप एंड के पहले वाला अलग करके देखिए, अगर बोलने में कंप्लीट मीनिंग दे तो हमको पता चल जाएगा कि ये क्या है कि सेंटेंस, ये Clause कंप्लीट मीनिंग दे रहा है। जैसे I am teaching you, इसको आप अलग करके बोलिए, ये कंप्लीट मीनिंग देता है, इसमें कोई डिपेंडेंसी नहीं है। आगे देखो you are studying, ये भी अपने आप में कंप्लीट है। आग, अगला वाला एग्जाम्पल देखेंगे, देखो लिखा है कि if it rains, अगर बारिश होगी, I shall not attend the class, तो मैं क्लास अटेंड नहीं करूंगा। अब इसमें आपको ध्यान देने की बात है, देखो इसमें कोई कंजंक्शन नहीं, इसमें क्या लगा है, कॉमा लगा है, है ना। तो कॉमा भी लगा हो सकता है, कंजंक्शन भी लगा हो सकता है, इस, इस बात का आपको ध्यान में रखना है। तो इसमें देखो I shall not attend the class, मैं क्लास अटेंड नहीं करूंगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको अकेले बोलिए, कहीं अलग निकाल कर रख दीजिए, मीनिंग कंप्लीट दे रहा है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो हमारा ये है, दूसरी तरफ सॉरी हाँ अभी करेक्ट है ना, तो जो दूसरी तरफ हमारा ये है, जो ये हमने देखा कि हाँ दूसरी तरफ जो हमारा ये इफ़ इट रेन्स लिखा है इसमें दिक्कत है। अगर आप बोल के देखिए कि इफ़ इट रेन्स, अगर बारिश होगी तो, तो आगे क्या, पहली चीज़ तो लगा है अगर, तो अगर का कहने का मतलब है कि आगे कुछ और है। यही हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा कंप्लीट सेंस, ये Clause हमारी कंप्लीट सेंस नहीं दे रहा है, है ना। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। और हम देखते हैं अभी डिटेल में जब देखेंगे तब हमको अच्छे से पता चलेगा, इनके टाइप्स को देखते हैं। तो हमने क्या सीखा अब तक, हमने ये सीखा कि जो Clause होता है ये शब्दों का समूह है और ये अपने आप में कम से कम एक सब्जेक्ट और एक फाइनाइट वर्ब जरूर रखता है अपने पास, है ना। तो ये हमने देखा। अब आगे चलते हैं, टाइप्स ऑफ Clauses की बात कर हम करें, जो उपवाक्य की अगर हम बात करें कि कितने टाइप्स के होते हैं तो हमको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो जस्ट थोड़ा सा, हाँ, टाइप्स ऑफ, अब टाइप्स में अगर हम देखें तो हमारे पास मेनली आपको दिख रहा है, है ना, कि यहाँ पर टाइप्स ऑफ Clauses में दो हमारी मेन है। एक तो हमारा मेन हो जाएगा, या जिसको आप क्या बोलते हैं independent clause बोलते हैं, या इसको प्रिंसिपल Clause भी बोला जाता है। इसके कितने नाम हैं, दो, मीन्स तीन नाम से जानते हैं, मेन Clause, independent clause और प्रिंसिपल Clause भी जानते हैं। दूसरा इसका जो सेक्शन हमारा है, जो जिसको हम जानते हैं, है ना, वो क्या है, सब ऑर्डिनेट या सब ऑर्डिनेट या dependent clause, है ना, नाम से ही पता चल रहा है। सब ऑर्डिनेट मतलब इसमें जितने भी कंजंक्शन इस्तेमाल होंगे ना वो सारे के सारे कैसे रहेंगे, सब ऑर्डिनेट कंजंक्शंस रहने वाले हैं। किसमें, दूसरी वाली Clause, ये आपकी नंबर वन है और ये सेकंड नंबर की हमारी है, है ना। तो टाइप्स ऑफ हमारे कितने Clauses हमारे पास हैं, दो तरह के Clauses हैं। पहला हमारा हो जाएगा मेन या independent clause, दूसरा क्या हो जाएगा सब ऑर्डिनेट और dependent clause. ये हमारे दो मेन टाइप्स हैं किसके, Clauses के, है ना। अब जो हमने अभी एग्जाम्पल देखा था कि इफ इट रेन्स, तो ये है सब ऑर्डिनेट Clause का एग्जाम्पल या dependent clause का एग्जाम्पल है। और मेन Clause का एग्जाम्पल क्या होता है कि ये आपको देखने को मिलेगा, जैसे मैंने बोला कि I am teaching you and you are studying, तो आई एम टीचिंग यू ये क्या है, independent clause है, और यू आर स्टडिंग ये भी क्या है, independent clause है। मतलब क्या होता है, डिपेंडेंट का मतलब निर्भर होना और इंडिपेंडेंट का मतलब जो निर्भर ना हो, किस बात के लिए, अपनी मीनिंग के लिए। तो कहने का मतलब ये है कि जो Clause अपने आप में पर्याप्त है, कंप्लीट मीनिंग देता है, वो इंडिपेंडेंट मेन या प्रिंसिपल Clause कहलाएगी। और दूसरी तरफ जो Clause हमारी है वो क्या है, सब ऑर्डिनेट या dependent clause, मतलब जो अपनी मीनिंग के लिए दूसरे पर निर्भर हो, इसको आप क्या बोलेंगे, dependent clause बोलेंगे। अब आगे इसका और क्लासिफिकेशन किया गया है कि सब ऑर्डिनेट Clause के ही, यही आपका इंपॉर्टेंट है ना, मतलब इंपॉर्टेंट तो सारे हैं, लेकिन इसमें आपको समझने की ज़रूरत क्या है कि सब ऑर्डिनेट Clause या dependent clause इसी के आगे तीन और टाइप्स हैं और वो कौन कौन से हैं, Noun Clause, Adjective Clause और Adverb Clause. यही हमको तीनों पढ़ने हैं, है ना, इन्हीं को हम डिटेल में भी डिस्कस करने वाले हैं। तो कहने का मतलब आपको क्या पता चला कि हमने देखा कि Clause क्या होता है, शब्दों का समूह है, कम से कम उसमें एक सब्जेक्ट और एक फाइनाइट वर्ब होती है। और जो टाइप्स हैं इनके दो तरह के, पहले मेन है कि मेन या independent clause या प्रिंसिपल Clause भी बोलते हैं इसी को, और दूसरा हमारा टाइप कौन सा है, सबऑर्डिनेट या dependent clause. फिर हमने देखा कि dependent clause के भी आगे डिवाइड किया गया है ना, और वो कौन से तीन और हैं, Noun Clause, Adjective Clause और Adverb Clause, है ना। अब आगे चलते हैं। अच्छा, एक बार फिर से देखो आ गया। तो मेन जो हमारा क्लासिफिकेशन क्या है कि Clause को कितने पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, dependent clause और independent clause, है ना। Independent clause के आगे कोई और टाइप्स नहीं है, लेकिन dependent clause के आगे और टाइप्स हैं। अब जैसे देखो नीचे लिखा भी गया है कि incomplete thought, unable to stand alone. तो जो डिपेंड, भाई जब डिपेंडेंट ही है तो अपने आप कैसे खड़ा हो पाएगा, अपने आप पूरी मीनिंग कैसे दे पाएगा। और वहीं तरफ दूसरा देखो इंडिपेंडेंट मतलब क्या है, stands alone as complete sentence. तो ये जो independent clause होती है ये क्या करती हैं, अपने आप में पर्याप्त होती हैं, कंप्लीट मीनिंग देती हैं, ठीक है। इसके भी हम एग्जाम्पल्स देखेंगे तो और अच्छे से हमको क्लियर हो जाएगा। अच्छा, अच्छा इसमें एग्जाम्पल्स नहीं दिए, इधर हम थोड़ा सा बैक में चलते हैं, एक बार मैं फिर से आपको समझा दूँ इसमें कौन सा डिपेंडेंट है कौन सा इंडिपेंडेंट है, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखो ये जो लिखा है कि I am teaching you, ये हमारा क्या है, independent clause है, क्योंकि अपने आप में मीनिंग ये दे रहा है। वहीं देखो you are studying, ये भी independent clause है, है ना। अब वहीं जब हम दूसरी तरफ देखेंगे कि if it rains, यही हमारी क्या है, dependent clause है, क्योंकि ये क्या है, अपनी मीनिंग के लिए आगे निर्भर है। इसका हिंदी मीनिंग पूरा क्या निकलेगा, अगर बारिश होगी। और I shall not attend the class, तो मैं क्लास अटेंड नहीं करूंगा, क्लास नहीं लूंगा। तो अगर लगा है ना, तो जहां पर भी ऐसा केस होगा आप क्या करेंगे कि जितने भी मीन्स इस तरह के Clauses कंडीशन वाली हो जाएंगी आपकी dependent clause में ही आती है ना। आगे चलते हैं, हम जब आइडेंटिफिकेशन करेंगे तब हम अच्छे से हमको समझ में आएगा। चलिए, अब पहला जो हमारा टाइप है किसका, dependent clause का, वो क्या है, Noun Clause, है ना। आप देखें कि Noun Clause क्या होता है, तो देखो डेफिनेशन में लिखा है a Clause, ब्रैकेट में क्या लिखा है, with a subject and verb that functions as a noun. एक ऐसी Clause जो क्या हो, जिसमें एक सब्जेक्ट हो और एक वर्ब हो, और जो किसका काम करे, नाउन का काम करे। तो कहने का मतलब क्या है, अगर आप अब तक सारी वीडियोस कंटिन्यूसली देखते आए हैं तो आपको एक चीज़ तो कंफर्म हो गई होगी, समझ में भी आ गया होगा कि जो काम नाउन करता है, एक वर्ड उसमें बढ़ जाएगा तो नाउन फ्रेज हो जाएगा, ठीक है, तो वही काम नाउन फ्रेज करेगा। और अगर उसमें सब्जेक्ट और वर्ब आ जाता है तो वही Clause बन जाता है। तो अगर Noun Clause होगा तो भी नाउन का काम करेगा। कहने का मतलब है जो काम नाउन करेगा वही नाउन फ्रेज, वही Noun Clause भी करेगा। बस अंतर कितना है कि सब्जेक्ट और वर्ड्स का अंतर ही आ जाता है, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। देखो क्या लिखा गया है, whatever you wish is my command, है ना। तो क्या लिखा है, what ever you wish, जो कुछ भी आप चाहें जो कुछ भी आपकी इच्छा हो, इज़ माई कमांड, मेरी कमांड है। तो अगर आप इस सेंटेंस में देखें ना, तो ये हमारा पूरा इतना सब्जेक्ट हो जाएगा और इज़ हमारा मेन वर्ब हो जाएगा, माई कमांड कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा, है ना। अब नोटिस करने वाली बात यह है कि इज़ के पहले जितना आया हुआ है ये हमारा सब्जेक्ट है। इस सब्जेक्ट के अंदर भी देखो यू एक, एक सब्जेक्ट दिया गया और एक विश हमारे एक वर्ब दिया गया है। तो कहने, और यही हमने देखा है कि Clause में क्या देखा है, Clause में कि Clause में खुद का सब्जेक्ट और वर्ब होता है। तो कहने का मतलब ये है जब खुद का सब्जेक्ट और वर्ब हो तो वही क्या बन जाएगा, Clause. और जो काम किसका कर रहा है, किसकी जगह पर आ रहा है, सब्जेक्ट की जगह पर। तो सब्जेक्ट की जगह पर आपको पता है कि या तो नाउन आएगा या प्रोनाउन आएगा, तो ये हमारा नाउन है। तो अब अकेला अगर कोई वर्ड होता, मान लो यू आया होता तो क्या हो जाता कि नाउन हो जाता, लेकिन अगर आ, कोई और वर्ड आया होता तो नाउन फ्रेज हो जाता। लेकिन यहाँ पर खुद का सब्जेक्ट और वर्ब भी है, तो ये क्या हो जाएगा, Noun clause. कहने का मतलब है सब्जेक्ट की जगह पर अगर एक छोटा सा उसमें सेंटेंस में सब्जेक्ट और वर्ब भी रहेगा तो क्या हो जाएगा, है ना, आपका ये पूरा का पूरा Clause हो जाएगा। और किसका काम कर रहा है, नाउन का। तो ये Noun Clause हमारा हो गया, ठीक है। एक बार फिर से देखते हैं Noun Clause क्या है कि ये शब्दों का एक ऐसा समूह है, है ना, जिसमें सब्जेक्ट और वर्ब होता है और जो नाउन का ही काम करेगा। क्लियर, ये हमने देखा। हम इनके एग्जाम्पल्स आगे डिटेल में और देखेंगे, है ना, अभी फिलहाल हम यहीं तक देखते हैं, आगे देखते हैं। अगला जो एग्जाम्पल देखो, अच्छा Noun Clause किस किस का काम करता है, तो आपको पता है कि जो काम नाउन, जहाँ जहाँ नाउन इस्तेमाल होगा वहीं पर Noun Clause भी इस्तेमाल होगा। तो आपको पता है Noun Clause, जब हम नाउन फ्रेज पढ़ रहे थे तो हमने देखा था कि नाउन किसका किसका काम करता है, नाउन सब्जेक्ट का काम कर सकता है, नाउन ऑब्जेक्ट का काम कर सकता है, नाउन और किसका काम कर सकता है, कॉम्प्लीमेंट का काम कर सकता है। तो उसी तरह से नाउन जो Clause है सब्जेक्ट का काम कर सकता है। इस वाले एग्जाम्पल में हमारा जो Noun Clause है किसका काम कर रहा है, सब्जेक्ट का काम कर रहा है ना, यहाँ पर सब्जेक्ट का काम करेगा। और वहीं दूसरा जो एग्जाम्पल हमारा है ये देखो अभी एग्जाम्पल के बाद पता चलेगा हमको, I know where the treasure is, है ना। तो पहली चीज़ तो इसमें देखो इस सेंटेंस में सब्जेक्ट क्या हमारा यहाँ पर ये और ये वर्ब हो गया। वर्ब के बाद जितना आता है वो क्या होता है, वो हम क्या कंसिडर करते हैं ज़्यादातर केस में, ऑब्जेक्ट कंसिडर कर रहे हैं। और ऑब्जेक्ट के केस जगह पर क्या आ रहा है पूरा देखो, यहाँ पर द ट्रेजर सब्जेक्ट हो जाएगा और इज वर्ब हो जाएगा। तो कहने का मतलब है जब सब्जेक्ट और वर्ब आ गया तो Clause हो गया। तो ये अब किसकी जगह पर आ रहा है, ऑब्जेक्ट की जगह पर। तो ऑब्जेक्ट की जगह पर किसका काम कर रहा है ये, ये भी नाउन का काम कर रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि Noun Clause किसका किसका काम कर सकता है, सब्जेक्ट का काम कर सकता है, ऑब्जेक्ट का काम कर सकता है और कॉम्प्लीमेंट का भी काम कर सकता है ना। तो ये हमने अब तक देखा, ये एग्जाम्पल हमारा टू हो गया। तो आई होप कि आप पहचान पा रहे होंगे। तो ये हमारा सब्जेक्ट हो रही है, नाउन नो हमारा वर्ब हो जाएगा, ठीक है। बाकी जितना रेड पोर्शन में ही क्या हो जाएगा, ये Noun Clause है, ठीक है। आगे देखते हैं Adjective clause. अब देखो सिंपल सा आपको पता है कि Adjective क्या करता है, नाउन की विशेषता बताता है।
Noun adjective phrase भी नाउन की विशेषता बताता है, तो इन द सेम वे जो Adjective Clause होगा वो भी नाउन की विशेषता बताएगा, लेकिन बस इसमें अंतर सिर्फ इतना रहेगा कि इसका खुद का सब्जेक्ट और वर्ब भी होगा, है ना। चलिए डेफिनेशन देखते हैं, क्या लिखा है, a dependent clause that functions as an adjective. अब डिपेंडेंट क्यों लिखा, क्योंकि हमने अभी देखा है कि ये, ये किसके पार्ट्स हैं सारे, Noun Clause, Adjective Clause और Adverb Clause, किस, किसके ये, अ, टाइप्स हैं, ये टाइप्स हैं हमारे किसके, Dependent Clause के, है ना। तो क्या कह रहे हैं कि a dependent clause that functions as an adjective. तो कह रहे हैं एक ऐसी Dependent Clause जो किसका काम करती है, Adjective का काम करती है, वही हमारा क्या हो जाएगा, Adjective Clause हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, the tiger that was angry snarled at me, है ना। अब देखो यहाँ पर द टाइगर और उसके बाद में जितना ग्रीन में लिखा हुआ है यही क्या है, Clause है। और कैसी Clause है, Adjective है। कैसे पता चलेगा, देखो the tiger that was angry snarled at me, तो ये जो ग्रीन कलर में है ना, ये क्या है, Adjective Clause है। क्यों, क्योंकि दैट भी लिखा है, वॉज भी लिखा है, एंग्री भी लिखा है, तो दैट हम, है ना, ये हमारा सब्जेक्ट हो जाएगा और वॉज हमारा एंग्री हो जाएगा। लेकिन ये सेंटेंस का नहीं है, ध्यान रखिएगा, सेंटेंस का सब्जेक्ट हमारा कौन सा है, ये द टाइगर है, ध्यान रखिएगा ना। तो द टाइगर, और कैसा टाइगर, दैट वाज एंग्री, जो कि क्या था, गुस्सा था, ठीक है। स्नार्ड एट मी मतलब क्या है, स्नार्ड का मतलब दांत दिखाते हुए गुर्राना, ठीक है। तो ये हमको पता चला। आगे देखो द पीपल, अब किसकी विशेषता बता रहे हैं, लोगों की। Who live next, next door, मतलब क्या है कि ऐसे लोग मीन्स जो हमारे क्या है, हमारे दरवाजे के बगल में रहते हैं, उनकी बात करें। आर गुड नेबर्स, वो कैसे हैं, गुड नेबर्स हैं। तो ये जो ग्रीन ग्रीन में दिख रहा है आपको, ये कौन सा Clause है, Adjective Clause है। कैसे पता चला, क्योंकि ये द पीपल की विशेषता बता रहा है और नाउन की विशेषता बताता है वो क्या होता है, Adjective. अगर एक वर्ड है तो Adjective, एक से ज़्यादा है तो फ्रेज, और अगर उसमें सब्जेक्ट और वर्ब है तो Clause, ठीक है। आगे चलते हैं, the game which was played yesterday ended in a tie, है ना। अब देखो गेम, कैसा गेम, जो कि कल क्या हुआ था, खेला गया था, है ना। एंडेड इन अ टाई, किसमें ख़त्म हुआ कि मतलब बराबर बराबर का हो गया, टाई हो गया। तो देखो इसमें आपको सिंपल सा जितने भी सेंटेंस देख रहे हैं, एक चीज़ आपको कॉमन मिल रही है। आगे देखो, I visited the town where they met, मैंने उस टाउन में विजिट किया जहाँ पर वो मिले थे। तो कैसा टाउन, जहाँ पर वो मिले थे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर टाउन की विशेषता बता रहा है, टाउन क्या है, नाउन है। यहाँ पर गेम की विशेषता बता रहा है, गेम क्या है, नाउन है। द पीपल, पीपल भी नाउन है, टाइगर भी नाउन है। तो कहने का मतलब है नाउन की जो विशेषता बताते हैं वही क्या होते हैं, Adjective. और Adjective तो यहाँ पर इसमें एक सब्जेक्ट और वर्ब है, इसलिए Clause हो गया, क्योंकि Clause की डेफिनेशन ही क्या है, खुद का इसका सब्जेक्ट और वर्ब होता है, ठीक है। हाँ, तो ये हमने देखा, ठीक है, ये हमारा हो गया Adjective Clause. आगे चलते हैं, लास्ट वाला हमारा जो बचेगा क्या, Adverbial Clause. तो अब इसमें सिंपल सा है, एडवर्ब की विशेषता बताएगा इसमें, है ना। तो वही हमारा क्या होता है, और सॉरी वर्ब या बाकी के जो होंगे उनकी विशेषता बताएगा, वही Adverbial Clause हो जाएगा। आगे देखते हैं, देखो क्या लिखा है, definition, a group of words that functions as an adverb that contains a subject and verb. देखो फिर वही आ गया कि Adverb Clause वो है जो क्या करते हैं, खुद उस जो फंक्शन किसका काम करते हैं, Adverb का काम करते हैं, बस उसमें एक चीज़ ऐड है क्या, इसका खुद का सब्जेक्ट वर्ब रहेगा। ठीक है, एग्जाम्पल देखते हैं। लिखा है when the sun rises we will escape. तो हम लोग कब एस्केप करेंगे, जब सनराइज होगा। अब देखो एस्केप क्या है, वर्ब। वर्ब की विशेषता कौन बताता है, Adverb. तो जब अकेला शब्द होगा तो Adverb हो जाएगा, एक से ज़्यादा आएंगे तो adverb clause, sorry adverb phrase हो जाएगा, और जब उसमें खुद सब्जेक्ट और वर्ब आ जाएगा तो Adverbial Clause हो जाएगा। ठीक है, यही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये जो आपने पूरा कलर्ड में लिखा गया है ना, ये वाला, ये हमारा कौन सा Clause हो जाएगा, Adverbial Clause हो जाएगा। और कैसा Clause है, टाइम की बात करें। ठीक है, when the sun rises we will escape. कब हम, हम लोग कैसे पता चलेगा कब हम लोग एस्केप करेंगे, जब सनराइज होगा तब, है ना। तो ये हमको पता चला क्या Adverbial Clause की पहचान हो गई। ठीक है, और हम अभी एग्जाम्पल करेंगे तो अब अच्छे से हमको समझ में आएगा। चलिए क्या लिखा है, identify the types of clause. तो आपको आइडेंटिफाई करना है किसका, Clause का कौन सा टाइप है। तो पहले मैं बता दूं कितने टाइप हमने देखे, तीन हमने टाइप देखे हैं। कौन कौन से, Noun Clause, Adjective Clause और Adverbial Clause, ये तीन हमने देखे हैं। ठीक है, और तीनों किसके टाइप्स हैं, Dependent Clause के। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। पहला हम सेंटेंस देखते हैं, if I were a bird I would fly in the sky. क्या बोला गया, if I were a bird I would fly in the sky. तो पहली बात तो देखो means I would fly in the sky है ना, कि मैं क्या करता, मैं आकाश में उड़ता है ना। तो आप देखो क्या लिखा है, if I were a bird, अगर मैं क्या होता, चिड़िया होता। ठीक है, तो ये हमारा कैसा हो जाएगा, if I were a bird, मैं क्या होता, बर्ड, है ना। तो यहाँ पर आपका एक कौन सी Clause हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा Adverbial Clause हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। और as soon as you trust yourself you will know how to live, है ना। तो कह रहे हैं कि as soon as you trust yourself you will know how to live. तो कह रहे हैं कि मीन्स जैसे ही क्या होगा कि तुमको पता चलेगा, मीन्स कि अपने आप को ट्रस्ट करने लगोगे, तुमको पता चल जाएगा कि कैसे रहना है। ठीक है, how to live, कैसे रहेंगे। तो ये हमारा एज सुन एज क्या हो जाएगा, as soon as you trust yourself, ये भी आपका क्या है कि मीन्स Adverbial Clause ही हो जाएगा। ठीक है, आगे देखो, फिर देखो the car लिखा है ना, the car, तो That your wife sold me last week. अब कार की विशेषता कौन बता रहा है? जब कार क्या है नाउन, नाउन की विशेषता कौन बताता है? या तो Adjective या Adverb फ्रेज या Adverb Clause. तो यहाँ पर फ्रेज और Adverb तो, सॉरी Adjective तो है नहीं, ये पूरा क्योंकि इसमें subject ये देखो है और ये verb भी है, तो ये हो जाएगा Clause. तो यानी कि ये Adjective Clause है हमारा, ठीक है। आगे देखते हैं, Whoever turn the ovens off is keeping quiet. अब जिसने भी क्या किया है, मीन्स कि ओवन को ऑफ किया है, तो हू एवर लिखा है ना, तो ये पूरा हमारा क्या हो जाएगा, subject की जगह पर आ रहा है तो क्या हो जाएगा, Noun Clause हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं कि I know the story is true, ये भी हमारा क्या है, ये हमारा verb है नो हमारा, और आपको पता है कि verb के बाद में जो आता है वो हमारा क्या होता है, ऑब्जेक्ट होता है, और ऑब्जेक्ट की जगह पर कौन आ सकता है, या तो नाउन, Noun Clause आएगा, ठीक है। तो ये हमने देखा। तो यहाँ पर हमारा ये सेंटेंस नंबर फाइव में हमारा Noun Clause है, यहाँ पर भी Noun Clause है, और ये हमारा Adjective Clause है। ये दोनों हमारे किसके Adverb के टाइप्स हैं ना, Adverb के एग्जाम्पल हैं। तो ये हमने अब तक देखा। अब आपको क्या करना रहेगा कि आप कोई अच्छी सी बुक ले लीजिए, रेन एंड मॉर्टिन में आपको बहुत सारे एग्जाम्पल मिल जाएंगे, गूगल पर आपको बहुत सारे एग्जाम्पल मिल जाएंगे, आप वहाँ से इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने आज क्या देखा कि ये Clause क्या होता है, है ना, मीन्स तो Clause में हमने देखा उसके डेफिनेशन देखी, टाइप्स देखे, और आपको पता है कि Clause के दो टाइप्स हैं हमारे मेनली हैं, कौन कौन से, मेन या डिपेंड, independent clause और दूसरा सबऑर्डिनेट या dependent clause. फिर हमने देखे कि Noun Clause, Adjective Clause और Adverb Clause के किसके एक टाइप्स हैं, सबऑर्डिनेट या Dependent Clause के, ठीक है। तो ये हमने डिटेल में देखा हुआ है, प्रैक्टिस भी की। अब आपका काम क्या है, काम क्या है कि आप अच्छे से इसको और प्रैक्टिस करिए ताकि आपको पहचानने में कोई दिक्कत ना हो। तो ये है हमारी इस वीडियो का एंड है, और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, इसी के आगे हम कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो thank you for watching the video, thank you.